आ, मेरी कुछ सब्सक्राइबर हैं जिनके इस तरीके के कमेंट्स आ रहे हैं कि उनके सर्विक्स का मुंह यानी कि बच्चेदानी का मुंह खुला है या नहीं खुला है, इस बात को वो कैसे जानेंगी। इस बारे में इस वीडियो में मैं बात करूंगी और साथ ही साथ बात किया जाएगा कि बच्चेदानी का मुंह अगर आपका खुल गया है तो कैसे कैसे लक्षण हैं जो सभी महिलाओं में अपीयर होते हैं और उन सारे लक्षण को जानकर आप घर बैठे जान सकती हैं कि आपका जो सर्विक्स है वो खुल गया है या नहीं खुल गया है। अब साथ ही साथ एक चीज़ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, देखिए सर्विक्स का ओपन होना कब अच्छा माना जाता है और कब अच्छा नहीं माना जाता है, इस बारे में भी इस वीडियो में चर्चा की जाएगी। तो चलिए गाइज, और साथ ही साथ जिनका सर्विक्स ओपन नहीं हुआ है उनको कौन से तरीके को अपनाना है कि सर्विक्स जल्द से जल्द ओपन हो जाएगा, तो उनको उनके लिए भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, उस बारे में भी इस वीडियो में बात किया जाएगा। कंप्लीट फुल पैकेज है अगर सर्विक्स से रिलेटेड आप कुछ भी जानकारी लेना चाहती हैं तो। चलिए गाइस, मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom चैनल में। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो यहाँ हम सबसे पहले जानते हैं कि बच्चेदानी का मुँह कब ओपन होना चाहिए। देखिए ये जो है एक बार में ओपन नहीं होता है, ये धीरे धीरे ओपन होना स्टार्ट होता है। कहने का मतलब कि 9 मंथ का आपका स्टार्टिंग हो गया, 9 मंथ के फर्स्ट वीक में हो तब से 1 2 3 सेंटीमीटर हल्का हल्का ओपन होना स्टार्ट होता है। तो प्रेगनेंसी के 9 मंथ में या 8.5 महीने के समय में आपका ओपन होता है सर्विक्स, तो ये पूरी तरीके से अच्छा माना जाता है। वहीं आपको अर्ली प्रेगनेंसी के अंदर 1 से 3 या 4 या 5 महीने से 1 से 5 महीने के बीच में 1-2 सेंटीमीटर भी ओपन हो रहा है सर्विक्स, वो अच्छा नहीं माना जाता है और वो एक हेल्दी प्रेगनेंसी का साइन नहीं है। तो अ, मैं कुछ लक्षण बता रही हूँ, इस तरह के लक्षण अगर आपको अर्ली प्रेगनेंसी में अपीयर हो रहा है तो ज़रूरत है आप अपने डॉक्टर से मिलिए और उनको बताइए कि अभी से ही आपके शरीर में इस तरह के परिवर्तन आ रहे हैं, कहीं ये सर्विक्स ओपन के तो चांसेस नहीं है, क्योंकि आपका सर्विक्स ओपन है या क्लोज है कई बार डॉक्टर चेक करते हैं, कई बार डॉक्टर चेक भी नहीं करते। तो इसीलिए आपको अपने सर्विक्स का, अपने बच्चे का पूरी तरीके से ख्याल रखना है। अब हम यहाँ पे ये जानेंगे कि लक्षण हम जान लेते हैं। पहले लक्षण की बात करें, अगर सर्विक्स ओपन होता है तो उस समय क्या होता है कि आपके पेट के शेप में बदलाव आ जाती है, यानी कि पेट लटका हुआ सा हो जाता है, नीचे की तरफ निकला हुआ सा हो जाता है। इस तस्वीर के थ्रू अब आप समझ सकते हैं। तो पेट नीचे की तरफ निकला हुआ होता है, ज़्यादा वहाँ पे प्रेशर पड़ता है। साथ ही साथ दूसरे पॉइंट की बात करें तो एक म्यूकस निकलता है, एक डिस्चार्ज, वो ज़्यादा डिस्चार्ज निकलता है, ज़्यादा यानी कि इस तस्वीर के थ्रू समझ रहे हैं रेड कलर का हल्का सा डिस्चार्ज वो एक बार में ही निकल जाएगा। ये डिस्चार्ज निकलने के कह सकते हैं एक वीक या 10 दिन या 5 दिन के अंदर आपकी डिलीवरी हो जाती है। तो इस समय जब सर्विक्स ओपन होना स्टार्ट होता है ना, तो वो हल्का सा डाइल्यूट होने लगता है, सॉफ्ट होने लगता है, जिसके कारण जो वहाँ पे ब्लॉकेज होती है ना, वो ब्लॉकेज ही होता है म्यूकस, तो वो ब्लॉकेज जो है वो बाहर आ जाती है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे साथ ही साथ कि सर्विक्स ओपन होने पे हमें कहीं दर्द होता है क्या। देखिए सर्विक्स ओपन होने पे तो दर्द नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ labour pain का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। जैसे ही धीरे धीरे आपका सर्विक्स ओपन होगा, आपका शरीर labour pain की तरफ labour pain के कह सकते हैं कि हार्मोन्स को रिलीज़ करने लगता है, जिसके कारण आपको कमर के हिस्से में, पेट के निचले हिस्से में दर्द की समस्या हो सकती है। तो ये सारे कारण है सर्विक्स ओपन होने के सभी लक्षण होते हैं। अब है कि जिनका सर्विक्स अब तक ओपन नहीं हुआ, 9 मंथ स्टार्ट हो गया, उनको क्या करना चाहिए? उनको मोस्टली गर्म तासीर की चीज़ें खानी चाहिए। कहने का मतलब है कि गुनगुने दूध के अंदर आप घी डाल के लीजिए, आप डेट्स लीजिए, गर्म तासीर की जो चीज़ें होती हैं वो लेना स्टार्ट कर दीजिए। खाना पीना भी हल्का सा गर्म खा सकती हैं, तेल मसाले वाली चीज़ें आप स्टार्ट कीजिए अगर आपका सर्विक्स नहीं ओपन हो सकता है। चाहे आप चाहें तो इस टाइम रिलेशन में भी आ सकती हैं, इससे भी चांसेस कई बार होती हैं labour pain इंड्यूस होने के। अब यहाँ जो मैंने पॉइंट्स बताए, साथ ही साथ सभी महिलाओं के लिए एक पॉइंट लागू होता है, वो है आपको टहलना है। पूरे टाइम अगर labour pain नहीं आ रहा है, सर्विक्स ओपन नहीं हो रहा है, तो सुबह में 40 मिनट एक एक घंटा टहलिए, शाम को भी थर्टी मिनट फोर्टी मिनट एक घंटा, जैसे मर्जी, जैसे आप आपका शरीर कंफर्टेबल जिस हिसाब से रहता है। क्योंकि मैं ऐसा मानती हूँ, ऐसा बिलीव करती हूँ कि अगर आप ज़्यादा टहलती हैं तो आपको नींद अच्छी आती है, पूरी रात अच्छे से सोएंगे आप और आपका खाना भी अच्छे तरीके से डाइजेस्ट होगा। I think guys यहाँ मैंने आपके डाउट को क्लियर किया, यहाँ मैंने सर्विक्स ओपन होने के लक्षण को बताया, यहाँ मैंने बताया जिनका नहीं ओपन हुआ है उनको क्या करना है और जिनको जो ओपन करना चाहते हैं वो क्या करें। तो ओवरऑल सारी जानकारी को दिया। अब भी लगा हुआ कि वीडियो आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर लाइक करते हुए जाइएगा। Thanks for watching, bye bye and take care.